देखो फ्रेंड मैं ये नए डिजाइन की सूज ले करके आई हूँ जो मैंने जीरो से एक साल के बच्चे के लिए बनाई है देखो चलो हमें इस तरह की आपको बनानी बताएंगे हेलो फ्रेंड वेलकम आई यूट्यूब चैनल आज मैं आपको नए डिजाइन की बूट बनाने बताऊंगी जो मैंने ये ब्लू कलर की उनली है और ये दस नंबर की सलाई लिए और ये मैं जीरो नंबर से एक साल के आपको अगरानी बताऊंगी इसे बनाने के लिए हम सूले फंदे डालेंगे और ये बढ़ रही जल्दी बनके तयार हो जाती है चलो हम ये हम सिंगल उनसे ही बन फंदे डालेंगे तो हम फंदे डालेंगे एक दो तीन पूरे सोले फंदे डाल लेते हैं देखो फ्रेंड हमने ये सोले फंदे डाल ली है अब हमें यहां से बनना स्टार्ट करेंगे तो हम यहां यह उल्टा बनेंगे इस तरह ऐसे देखो फ्रेंड हम यह इस तरह ऐसे प्रेंगे डालेंगे एक प्रेंगे प्रेंगे बनना से बनना से बना से तरह दो कि हम सीधी साइड है कि सॉरी हम उल्टी साइड है तो हम उल्टी साइड भी उल्टा ही बनेंगे पहला पुनना हम ऐसे ही उतारेंगे यह देखो इस तरह से कि स्वाइड है पहला पंदा इससे इतार हैं, दोनो साइड से हमें उल्टा ही बनना है देखो फ्रेंड हमें इस तरह से ये दोनो साइड से उल्टा ही बनना है देखो पहला पंदा हम ऐसे उतार लेंगे झाल झाल इस तरह से हमें सारी सलाईयां बना के कंप्लीट कर लेते हैं यह हमें सारी दहरियां इस तरह से हमें तीज दहरियां बनानी है झाल झाल देखो फ्रेंड यह मैं तीज दहरियां बना के कंप्लीट कर लेती हूं दोनों साइड से हम उल्टा ही बनाएंगे इसमें कोई फंदा घटाना बढ़ाना नहीं है यह पत्ली लंबी पत्ती हम ऐसे ही बना लेते हैं और यह पूरा बनाने के बाद हम आपको यह पत्ती बनाने के बाद हम आपको दिखाएंगे आपको दिखाएंगे अगर फ्रेंड मेरे चैनल पर आप नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेर करें और कमंट करके जरूर बताएं कि यह 22 सूज आपको कैसा लगा चलो हम यह पूरा इस तरह से पूरा बना लेते हैं तीस धारियां फिर आपको दिखाएंगे देखो फ्रेंड हमने यह पूरी तीस सलाई बना के दोनों साइट से कंप्लीट कर लिए हैं और हमने यह उल्टी उल्टी ही बलाई हैं अब हम एक वार कांट कर लेते हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, क्यारा, बारा, तेरह, चौदा, पंदा, सूल, सत्रा, अठारह, उन्निस, भीस, इकिस, बाइस, तेश, चौविस, पचिस, चौविस, ताइस, अठाइस, अठाइस, उन्थ, तीस यह हमारी पूरी टोटल, तीस सलाई हमने बना लिए है, तोअब हम यहाँ से बाइंड उफ करेंगे फंदो को, तो फंद इसतरह हम, डो फंदे एक साथ लेगे, और दोनों को हम, एक साथ बनाएंगे, हमारा फंदा एक बन गया है, अब हम, देखो फरेंड, इस तरह से, हम स फंदा वापिस आ गया फिर हम इसे सलाई में डालेंगे फिर हम इसे वापिस सलाई में डालेंगे और एक फंदा इससे सलाई से लेंगे यह देखो इस तरह से यह देखो वापिस हम इसे सलाई में डालेंगे और एक फंदा ऐसे लेंगे देखो फ्रेंट हमारे सारे फंदे हमने बाइंड आउफ कर लिये हैं अब हम इसे सलेंगे तो हम इसे धागे को इस तरह से खीच लेते हैं एक नॉट लगा लेते हैं देखो फ्रेंट हम इसे ऐसे ऊल्टा करेंगे और हम यहांसे इस तरह से इसकी शुलाई लगाएंगी दो चलो हम सिलाए लगा लेते हैं ऐसे एक एक चैन में डालेंगे है हुआ है इस अब को आइ हुआ है इंकी चैल, जो किसी आड़ जो किल सेस्ता ज कि कालब सेजिस्ट करेंगー पिसित प्रेट L Ng कि यहां में नॉर्स लगाएंगे करेंगे अब हम इसे सीधा करेंगे अब यह हम यहां से हम एक दो तीन चार पाँच छे इधर से इसको हम देखो फ्राइंड एक दो तीन चार पांच छे तो हमें यहां से ऐसे धागा निकाल लेना है और ऐसे एक के कुछ में ऐसे अब दर से वे काँए दो तीन चार पांच छे तो देखो फ्राइंड हमने यह छे दोनों साइड से निकाल लिया छे छे फली इधर से छे फली इधर से अब हम इसे इस तरह से देखो मेरा यह बूट कितना सुन्दर बनके आया है आप यहां पर इस्टॉन भी लगा सकते हो मोती भी लगा सकते हो तो यहां हम एक नॉट्स लगा लेते हैं दागा कट करेंगे देखो फ्रेंड हम यहां मोती लगा लेते हैं इस तरह से हम सुनी में दागा डालेगे और मैं इस तरह से कितना से हम सुनी मान पर मैं एक रवाद स्केश एक नॉट्स लगा ले देखो फ्रेंड हमने ये मोटी इस तरह से लगा दिया है देखो हम पीछे से दिखाते हैं इसकी से इतनी अच्छी आई है पीछे से देखो और ये एक साल जीरो से एक साल के बच्ची के बहुत अच्छे से आएका देखो